फिल्म भारत से प्रियांका चोपरा की सटन और अन्सेरिमोनियोस एग्जिट ने सभी को हैरान कर दिया और कई लोग अब इस फिल्म के फ्यूचर को लेकर भी स्केप्टिकल थे क्योंकि शूटिंग शुरू होने के पांच दिन पहले ही फिल्म ने इतना बड़ा रोड ब्लॉक फेस किया मगर ये सेट बैक फिल्म के लिए एक ब्लेसिंग थी और इसके बाद ही कट्रीना कैफ इस फिल्म की लीडिंग लेडी बन गई ऐसे में कई लोग कैट को PC का सब्स्टिट्यूट कहने लगे वरहाल ही में एक इंटर्व्यू के दौरान प्रडूसर अतुल अगनी होतरी ने कहा मुझे लगता है कि काट्रीना कैफ मेरे लिए एक लखी चाम है एक लखी मैस्कॉट है प्रियांका चोपरा हमारे डिरेक्टर अलियबाज जफर को परफेक्ट लगी लेकिन मैं सोचता था कि काश काट्रीना होती अतुल के statement से तो ये clear हो गया कि काट को substitute नहीं बलकि खुद प्रडूसर की पहली choice थी उन्होंने आगे ये भी कहा भाई के साथ जो जोडी complete लगेगी वो सिर्फ और सिर्फ काट्रीना के साथ ही लगेगी वैला तो लगनी होती ही कि इस बात से आप कितने सहमत है ये नीचे दिये comment section में हमें जरूर बताएं इन दिनों आलियबाद जफर अपनी upcoming film भारत को promote करने में busy है ऐसे में जब उनसे पूछा गया कि उन्हें सुल्तान का sequel बनाना चाहिए तो वो कहते हैं कि शायद अभी मुझे इस बात के लिए convince होने में दो या तीन साल लगेंगे फिर उसी interview में उनसे फिल्म भारत के चाशनी गाने के बारे में पूछा गया तो अली ने कहा चाशनी is a classic love song कुछ चीजों को छेड़ना नहीं चाहिए love song सालों से एक तरह से shoot होते थे वो जब उसी तरह से shoot होते हैं obviously setup और chemistry और music बहुत important part है मेरे हिसाब से love song की सबसे strong चीज होती है उसकी melody और एक बार एक खुबसुरत song की melody आए और आप उसे beautifully shoot करें तो वो evergreen बन जाता है अली की ये बात तो बिल्कुल सच है और फिल्म भारत के चाशनी song से तो हम सब को अपना अगला love ballad मिल चुका है है ना Hello guys, this is Jyoti Nahak and welcome to Movie Zadda Well guys, भारत फिल्म से जिन्दा हूं मैं song जी हाँ जो song का वाकई बेसबरी से सभी को इंतजार था हाला कि भारत फिल्म के सभी गाने एक तरह से super duper hit already हो चुके हैं चाहे बाद की जाए वो slow motion song की या चाशनी song की या फिर एथया जितने भी गाने हैं सभी एक से गाने हैं हाला कि ये खबर आ रही थी कि भारत फिल्म से ये जो song है इसके बाद एथया song के बाद नौरा फतेही और सल्मान पे गाना पिचराइस किया गया है जिसको रिलीज बहुत जल्द किया जाएगा लेकिन लेकिन उस गाने को फिलाल रुलीज नहीं किया जाने वाला है अब गाना आने वाला है जिसमें कि सल्मान कान पूरी देश भक्ती की भावना में नजर आने वाले है और गाने का नाम है जिन्दा हूं मैं तेरे लिए अब ये गाना किस हद तक इंपॉर्टेंट है इस फिल्म के ये तो खेर गाना रिलीज होने के बाद ही पता चलिगा लेकिन जहां तक मुझे ख़बर मिल रही है बहुत लोगों को इस बात से शिकायत थी कि इस फिल्म के एक भी गाने को ग्रैंड लॉंच नहीं किया गया नही ट्रेलर को ग्रैंड लॉंच किया गया नहीं टीजर को ग्रैंड लॉंच किया गया वेल इस चीज को लेकर काफी लोगों में शिकायत थी काफी लोग खोड़ से डिसपॉइंट भी फील करे थे कि शायद भाईजान की एक जहलक देखने को मिल जाते लेकिन ऐसी खबरे आ र फिलहाल की मैं बात करूँ तो ये बात सच है कि ये जो सॉंग है ये अपने आप में इस फिल्म का बहुत इंपॉर्टन कारेक्टर पोट्रे करते हुए नजर आएगा चाहे सलमान खान की बात की जाए या कट्रीना काफ की या फिल्म के जितने भी कारेक्टर से सभी की वेल से पहले एक छोटी सी जहलक आई है अब इंतजार है पूरे के पूरे गाने का और सलमान खान का सो आप लोग कितना एक्साइटेड हो वीडियो के नीचे जाओ और कॉमेंट्स करके मुझे बताओ और सब्सक्राइब करना मत भूलना दुजस जोती नाहाग साइनिंग ओफ और इसके बाद वो अब अलग-अलग मंचों पर जाकर अपनी फिल्म को प्रमोट कर रहे हैं इन प्रमोशन्स के चलते ये दोनों स्टार्स अब पॉपिलर मराथी शो चला हवा यहूदिया में भी आएंगे नजर चला हवा यहूदिया भले ही रीजनल टीवी शो है लेकिन आजकल इसकी पॉपिलारिटी को देखते हुए कई सिलेब्रिटीज इस शो पर अपनी फिल्म्स को प्रमोट करते हैं ऐसे में सल्मान और कट्रीना को इस पॉपिलर मंच पर देखने के लिए हम सब तो काफी एक्साइटेड हैं और आप दबंग 3 को लेकर फैन्स के मन में काफी एक्साइटमेंट है और मेकर्स भी इस एक्साइटमेंट को कायम रख रहे हैं तो जब मेकर्स ने अनाउंस किया कि साउट फिल्म इंडास्ट्री के सूपर स्टार किच्छा सुदीप इस फिल्म के विलन होंगे तो फैन्स की ये एक्साइटमेंट दुगनी हो गई और फिर सुदीप भी ओन बोड आए और अपने सीन्स की शूटिंग करने लगे अब सुदीप ने फिल्म के क्लाइमिक्स सीन को भी शूट कर लिया है और वो इस अचीवमिंट को लेकर काफी खुश है ऐसे में उन्होंने सोचल मीडिया पर दिया है हम सब को एक बहुत बड़ा हिंट जी हाँ, सुदीप ने एक ट्वीट में लिखा क्लाइमिक्स शूट फर दबंग 3 has been very hectic yet a great experience, huge set and a humongous team bare body fight against Salman Khan is the least I had ever thought of doing, ever yeah, I do carry a little confidence today and I'm enjoying it वेल अब सुदीप के स्ट्वीट से हम सब को ये तो पता चल ही गया कि क्लाइमिक्स सीक्वेंस के face-off में Salman Khan एक bare bodied scene करेंगे और अब इस scene को देखने के लिए हम सब तो काफी excited हैं और आप साल 2014 में इम्रान हाश्मी करन जोहर के controversial चैट शो काफी विद करन का हिस्सा बने तब उन्होंने एश्वरिया राय को फेक और प्लास्टिक कहा था अब इस statement से हमारी former beauty queen काफी नारास हुई और इसके बाद दोनों के बीच cold war शुरू हो गया आश्व को इसके बाद जब भी कोई मौका मिला तो उन्होंने इम्रान को अपने करारे शब्दों का निशाना बनाया और दोनोंने कभी साथ काम नहीं किया पर अब आश के ससूर जी यानिकी अमिता बच्चन ने इम्रान के साथ एक फिल्म साइन कर दी है सिर्फ साइन ही नहीं बलकि उन्होंने फिल्म की शूटिंग भी शुरू कर दी है इस फिल्म के मुरत शॉट की तस्वीरे अब वाइरल हो गई है जिसे देख कर सभी ये अटकले लगा रहे हैं कि अब आश बिग बी से काफी नाराज होंगी खैर बिग बी ने प्रोजेक्ट साइन करने से पहले अपने घरवालों से सला तुली ही होगी मगर एश अब उनसे नाराज है या फिर उन्होंने इस इशू को इग्नोर कर दिया है ये देखना भी बाखी है फिल्हाल बस इतना ही मगर बी टाउन की ऐसी कई होट स्टोरीज के लिए हमारे साथ बने रहे हैं और अपने कॉमेंस नीज़िदे इस सेक्शन में शेयर करते रहिए दिपका पादुकोन और उनके एक्स रनबीर कपूर की जोड़ी काफी हिट रही है और फैन्स अन दोनों की केमिस्टी को बेहद इंजॉय करते हैं लेकिन अपने ब्रेकप के बाद इन दोनों ने कभी एक साथ काम नहीं किया और आज दिपका ने रनबीर के साथ शादी कर ली है वहीं रनबीर कपूर भी आलिया भट को डेट कर रहे हैं ऐसे में इन दोनों एक्सेस के बीच की दोस्ती की चर्चा होने लगी और सभी को लग रहा था कि ये दोनों अब लव रंजन की अगली फिल्म का हिस्सा बनेंगे पर नहीं हाल ही में एक इंटर्व्यू के दोरान खुद लव रंजन ने इस बात का खुलासा करते हुए कहा दिपिका और तब्बु को साइन करने की ख़बर अफवाह मात्र है पिछले साथ से आठ महिनों में कई हिरोईन के नाम इस फिल्म से जुड़े हैं ये ख़बर सच नहीं है मैंने अब तक किसी को भी फाइनल नहीं किया है हाँ हम कई लोगों से मिल जरूर रहे हैं लेकिन अब तक कोई भी बात पकी नहीं हुई है जब भी हम अपनी फिल्म की हिरोईन को फाइनल करेंगे जिस तरह फिल्म की गोशना की गई थी उसी तरह लीडिंग लेडी के बारे में अनौनस्मेंट करेंगे तो लव रंजन के इस स्टेट्मेंट को जानकर आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं इस बार मेट गाला 2019 के पिंक कापिट पर प्रियांका चोपरा के अन्यूश्वल लुक ने तहलका ही मचा दिया मगर जहां उनके बोल्ड आवटार को कई लोगों ने पसंद किया वही कुछ लोगों ने उन्हें ट्रोल भी किया पर अब तक PC ने कोई रियाक्शन नहीं दिया आखर कई दिनों बाद PC ने मेट गाला और अपने ड्रेस पर रियाक्ट करते हुए कहा मेट गाला is all about going overly dramatic about your look You either go big or go home when it comes to attending मेट गाला My look was extremely comfortable and felt good in the dress आपको बता दे कि दो साल पहले मेट गाला पर ही प्रियांका चोपरा और निक जोनस की पहली मुलाकात हुई थी और आज दो साल बाद वो दोनों पती-पत्मी बन कर इस इवेंट को अटेंट कर रहे थे इसलिए ये दिन दोनों के लिए और भी खास हो जाता है तो PC के रियाक्शन के बारे में आपका क्या कहना है हमें जरूर बताएं हमें जरूर बताएं